कि ना तीन पार्टनर्स हैं बिजनस को हुआ लॉस एक लाग पचास हजार का तो टेक्निकली तीनों के हिस्से में और पार्टनर्शिप डीड लॉस कितना है बचास हजार जब आप वो चैप्टर पढ़ोगे जिसका मैंने आपको हिंट दिया था बचू सेट आफ एंड कैरी फावड ओफ लॉस आप लॉस अगर सेम एर में सेम हेड में सेट आफ नहीं कर पाते जिसको हम इंटर सोर्स अजेस्मेंट कहते हैं तम उसे डिफरेंट हेड स अजेस्ट करते हैं उसे इंटर हेड अजेस्मेंट कहते हैं अगर वो भी नहीं हो पाता तो वहीं कैरी फावड दा लॉस दा मैक्सिमम लाइफ पर विच यू कैरी फावड दा लॉस इस एट यर्स बट आप देखोगे कुछ लॉस ऐसे हैं जो सिर्फ चार साल तक कैरी पढ़ोगे थेरी पाट है बचो देर अजेस्ट बिजनस लॉस इस विच आउन एकांट ओफ अन अब्स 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 अब मान लो लॉस आया वन फिफ्टी सेम यर में आपकी और कोई इंकम ही नहीं है तो यू विल कैरी फावड देखोगे अब्स अ हाँ जी सर बट हुआ क्या तीन में से एक पार्टनर रिटायर हो गया या उसकी डेथ हो गई तो अब पार्टनर कितने बचे दो तो अब कॉश्चन ये एराइज होता है कि आप कितना लॉस केरी फावड कर सकते हो क्या पूरा डेड़ लाग कैरी फावड कर सकते हो या सिर्फ एक लाग कैरी कर सकते हो या एक लाग प्लस सम्धिंग कैरी कर सकते हो उसको आज हम सबसे पहले सीखेंगे रas लिष्ज कर से लिए अरत नातर लापниц m कॉछू यह पुठिट यह वैड कर से बाघटर्म लिए आपी बशिखेंग्छ लगर कीज news we call it as change in constitution of form is that clear yes sir अब आते हैं हम अपने लॉपे हमारा लॉप क्या कहता है carry forward and set off of laws in case of change in constitution of the form section 78 says whenever there is a change in constitution the form shall not be entitled to carry forward so much of the laws as is attributable to such partner अगर सिर्फ इतना ही law होता तो इसका मतलब तो यह होता आप सिर्फ कितना loss carry forward कर सकते हों आगे पढ़ते हैं this provision covers when a partner gets out of the form it does not however cover when there is change in PSR और the case of admission makes sense दो से एक partner add होके तीन हो गया तो पार्टनर तो बढ़ी गए ना यह तो continue करी रहे रहे ना PSR आपकी आपस में profit sharing ratio change होई but firm का loss will remain same तो जनरी यह जो restriction लगेगी कब लगेगी जब partners add होंगे या less होंगे less होंगे less here I mean जब वो रिटार्मेंट या देथ का केस होगा इस एक पॉइंट क्लियर यह सो अब वो कहता है कौन कौन से losses carry forward हो सकते हैं house property business loss capital loss loss from the activity of owning and maintaining fourth races सिर्फ इनी losses को आप carry forward कर सकते हो is that clear is that clear guys yes sir salary salary का loss तो होई नहीं सकता partnership firm को house property वो उन्होंने लिख दिया business loss वो उन्होंने लिख दिया capital gain उन्होंने लिख दिया और iOS में सिर्फ loss only on account of owning and maintaining horse races can be carried forward अब वो कहता है as per the provision of section 78 जो उपर उसने लिखा वो बता रहा है कि कितना carry forward हो सकता है सबसे पहले कहता है find out the share of outgoing partner in the year of change in constitution find out the share of outgoing partner हम इसको question के साथ करेंगे बच्चू so that it becomes easier to understand let's talk about the question simultaneously क्या कहता है बच्चू question there are three partners net income of the firm is minus 130 out of which unabsorbed depreciation is 40,000 और मैंने भी थोड़ी जेर पहले आचिंचे एक बात बोली थी losses on account of unabsorbed depreciation can be carried forward for so far so good मैंने अपने loss को divide कर लिया regardless of the fact कितने partners है किसका क्या share है regardless of the fact कितने partners है किसका कितना share है but अब मैं share भी निकालना चाहूं बच्चू उनका ratio आपस में क्या था 1 is to 1 is to 2 आपको समझाने के लिए इतना detail लिख रहा हो जल्दी मत कर दो सर्क चीज पूछने थी यहां तक कोई doubt है तो पूछो नहीं तो मैं आगे जाओंगो यह unabsorbed depreciation वो होगे न मतलब इसका partnership ने अकाउंट ने रखा है मतलब इसका losses नहीं दिखा रखे हैं न मैं बच्चो देखो all credit plus all debit minus करते हैं तो loss आता है उस all debit में एक concept एक amount depreciation की थी इसका मतलब depreciation का भी मैं expense recover नहीं कर पाया इसका मतलब वो depreciation unabsorbed रहे गी मतलब टैक्स से उसका benefit नहीं मिला जो मिलना चाहिए था कौन सा financial year 2021 यानि यह जो business losses 130 दिये हुए थे यह किस financial year के थे अपरिल 22 March 21 on April 30 Z retires from the firm and other partners carry on the same business right yes sir yes financial year 1 April 21 to 31st March 22 death किस की हुए पतर sorry retire कौन हुए जेग work for one month agreed or not he retired from the form on 30th April it means in the current financial year which belongs to assessment year 21 22 he worked for one month yes sir assessment year 22 23 financial year 21 22 का assessment year क्या हो गया 22 23 अजिए पीजी ब्रीपी कितना है कि पीजी ब्रीपी कितना है कि पीजी ब्रीपी है वन लाक एट थावलेंड हाँ जी सर इस प्वेश्चन इस साइलेंट तो वन मंथ का कितना होगा 9000 इंगरीड और नौट हाँ जी डिवाइट बाइट वेल्फ इसमें से जेड का शेयर कितना होगा वाइट टू फोर्थ यानि की 4500 करेक्ट अजी इसका मतलब पिछले साल का लॉस कितना था जेड के शेयर का बता बटा जेड का शेयर ऑफ लॉस लास्ट येर था 65 नहीं मेरा बटा 65 ऐसे मत बोल जो मैं सरकल कर रहा हूं पहले अधर वाला हो ठीक है 45000 उसमें से आप मैक्सिमम कितना केरी ओवर कर सकते हों कॉमन से बात कर रहा हूं अचनतिया यार उसने इस साल में फॉर्म को कितना प्रॉफिट कमाके दिया है सर्फ 4500 तो उसके बहाफ पे नेक्स्ट येर में मैक्सिमम कितना लॉस अर्जेस्ट हो सकता है 4500 इसका मतलब जो बाकी लॉस बचा 40500 वो कैरी ओवर नहीं हो रहा नहीं होगा नहीं होना चाहिए similarly आप लोग बोलोगे ये भी कैरी ओवर नहीं होना चाहिए बट हमारा लॉग क्या कहता है इधर देखो इंफिनिट इस कहता है compute the share of loss of the outgoing partner in the brought forward loss मैंने brought forward loss में outgoing partner का शेर निकाला 45 प्लस 2065 उसके बाद आपका लॉग क्या कहता है find the share of outgoing partner in the profit of change in constitution वो हमने निकाल दिया 4500 find the share of loss in the brought forward losses the difference between the two or the aggregate of two cannot be allowed to carry forward but this is not applicable in case of unabsorbed depreciation इसी लिए इस line को ध्यान में रखते हुए मेरे को अब मैं बताउं paper point of view से आपको ये split करने की जरूरत नहीं है नहीं है आपको पता है कोई रहे या ना रहे ये loss तो carry over carry गटेगा कब तक कब तक जब तक है जान कब तक जब तक है जान जब तक है जान जब तक है जान So far so good Yes sir Lock कर दो हां जी sir Yes sir Done Okay अब Based on that Eventually क्या decide दो अबटा इदर देखना कि आपको समझाने के लिए लेकर रहा हूं Total loss कितना है 1 lakh 30 1 lakh 30 माइनस कितना carry forward नहीं हो सकता 40,500 इसका मतलब कितना loss carry forward होके adjust हो सकता है 89,500 इसका मतलब कितना loss carry forward होके adjust हो सकता है Total था 1 lakh 30 उसमें से कितना loss carry over नहीं हो सकता 40,500 40,500 carry over नहीं हो सकता तो बाकी तो carry over हो सकता है हाँ और carry over हो सकता है तो वो मेरे profit से adjust भी हो सकता है त्याने की 1 lakh 8 में से 1 lakh 30 माइनस 40,500 करके दिखाया बस बस उसको दिखाने का तरीका अलग गया देखो ये तो था मैंने गंदे तरीके से बताया अब इदर देखो हमारा current year का PGBP कितना था बता है हमारा last year का जो loss था उसमें से unabsorbed depreciation कितना था बता है 40,000 और कितना था मेरी बात 90 90 में से 90 में से हमने जब shares निकाले थे एक्स वाई और जेड के जेड के इससे में कितना आया था और इन दोनों का कितना था 22 500 22 500 और इसमें से सिर्फ 4500 के रीओवर हो सकता है करेक्ट अंजी और इसको इसको ऐसे लिख सकता हूँ 4500 एलाउड 4500 एलाउड 4500 इसलाउड तो जब नेक्स्ट एयर में मैं ब्रॉड फॉवर्वर्ड लॉस को लेकर आया उस पे अनब्सॉर्ब डेप्रीशेशन का कितना आ गया 40,000 और अदर्ज वाला कितना आ गया एक्स का पूरा आ गया है य का पूरा आ गया और जेड का सिर्फ उतना ही आया जितना उसने इस साल प्रॉफिट कमा के दिया बात तो सेम है यह दिखाने का तरीका है मुने बटा इस एक पॉइंट क्लियर बच्चों यह सर्व लॉक कर दूँ नीए सब्सक्राइब आ चले आगे यह सर्व यह सर्व आल राइट बस यहीं मोटी मोटी चीज़े मेरे बच्चों को मैंने बतानी थी यह मैंने बता दी आज इस बुक में कुशन ही देखो एक होता है बट यहां पे हम कुछ चीज़ें सीखेंगे इसलिए आज इस कुशन को करते करते हमें नानी याद आए मतलब टाहिम लगेगा आए में उसे तो हम अराम अराम से चलेंगे हम अराम अराम से चलेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे ठीक है बच्चा बाटी एस सर आप लोगों ने आंसर लिख लिया था ना बत्तर जिसको लिखना था वो सेव नहीं हो पाया बटा मैंसे आपको पता है यू और बिजनस आ ट्रीटिड आश तू सेपरेट एंडिटीज पार्टनर्शिप फिर्म की टैक्सिबिलिटी अलग होती है और पार्टनर्स के हाथ में टैक्सिबिलिटी अलग होती है जो हमने लास्ट लास में सुयश और मैंने सीखने की कोशिश की थे याद है सुयश को करनी और उसी चीज़ को आज मैं दुबारा बोलना चाहूंगा फॉर सुयश बंसर आइजिमिंग बाकी दोनोंने रिकॉर्डिंग देख ली होगी इस क्शचिम में जुरूष पढ़े तो बताउंगा भी इसक्ट इस क्श्चिम में जूरुत पडिएग्य तो बताऊंगा भी इसक्ट इसक्ट इस अलग अस डृट्चिन तो अधूट्चिन अटूढ फॉर। I repeat मैं ये नोट लिखवाया भी था In trust and salary to the extent it is allowed as deduction to the firm It will get taxed in the hands of partners as PGPP अब एक पर आपस बता सकते हो नोट के तोर पे नोट के तोर पे पोशिश कर सकता हूँ ये मैने लिखवाया था बच्छू To the extent interest on capital and partner salary is allowed as deduction to the firm To that extent it is taxable in the hands of partners To that extent it is taxable in the hands of partners To that extent it is taxable in the hands of partners To interest and salary PGPP के P&L में debit हुआ इसका मतलब उस पे फर्म ने टाक्स पे नहीं किया है तो partner को देना पड़ेगा ये हमारा law है बचाए सब्सक्रीन शॉट ले लो एक बार सब्सक्रीन शॉट ले लो एक बार सब्सक्राइब 2021, there is no provision for payment of salary ये तो पिछले साल की बात है बट current year में तो deed बन गई और deed में ये सब लिख दिया गया बट सुजश कुल करनी को पता है deed का मतलब section 184 and remuneration and interest का मतलब section 40b वो इस चीज़ को ये भी लिखके बोल सकता था deed of partnership की जगा the conditions of section 184 read with section 40b has been completed the conditions of section 184 read with section 40b has been completed so far so good is that clear there is no provision for payment of salary and interest to partners पड़ा वो last year तक था आप समझना ही नहीं चाहरे हो पड़ो तो सही बटा English ठीक ठीक है सर्व मैने बोला भी था पतर मैने का वो तो पिछले साल का था इस साल तो deed बन गई ना सर्व मैने लास्ट लाइन इस अब उसके बाद कुल करनी साब हो गए क्या ना कुल करनी साब हमारी इंट्रस्ट की अपर लिमिट क्या थी है इस पर इंकम टैक्स है यह तो 24 परसंट दिखा हुआ ना थी कितनी 12 परसंट यानि हम इवन इफ देर इस आ पार्टनर्शिप डीड पार्टनर्शिप डीड होने के बावजूद भी प्रियंडल में 12,000 से जादा डेबिट नहीं कर सकते नहीं कर सकते तो थोड़ी देर के लिए सब बच्चे ध्यान से सुनना क्योंकि बाकी बच्चे ना कार्टिक कंफ्यूद हो जाते हैं यहां लिखा होता लेट से 23 परसंट तो कितना है कार्टिक भाई या को परसंट स्वार बच्चें को यहां नहीं आप डाटिक चला के बता दिया करो तो च्वारा परसंट इस अलॉट है आज पता है क्या है कुछ बच्चे गड़बड कर जाते हैं मेरे इस एक्जामपल को याद रखना भी दुबारा लूँगा आज बारा परसंटी अलाओड है और बारा परसंटी डिस अलाओड है क्योंकि बारा से उपर भी कितना जा रहा है बच्चो बारा थैंक यू लुग गड़ मेरे वारा प्रसंटी अभी दीजाे है उफ दो बारांधॡ देख यू को तो अभी इग्नोर मारौ जब तक आप मेरे साथ tax liability partnership firm की निकाल रहे हो don't get personal because these are the personal detail of partners यह मैं तब यूज करूँगा जब मैं tax liability individual partners की निकालूँगा is that clear? yes sir now, अब हमने आगे पड़ा find out the net income and tax liability number A conditions are satisfied number two conditions are not satisfied अब आजाओ मेरे साथ पहले मैं सिर्फ firm के लिए solve करने जा रहा हूँ अगर आपने firm अच्छे से समझ लिया ना बिटा मैंने गंगा ना लिया और अगर सुजश last class में नहीं था तो आज मैं जादा help शायद ना कर पाऊं सुजश जिन्नोंने recording नहीं देखी क्योंकि वो फिर पूरा ही पिछली class वाला बताना पड़ जाएगा बट कोशिश फिर भी करूँगा काफी हद तक समझाने की को के सब्सक्राइब कि एक सब्सक्राइब कि एक मिनट का ब्रेक दो बिटा कि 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 सिचुएशन ए टिक मतलब 184 एंड 40 बी सैटिसफाइड बी अभी समझा रहेगा बच्चों जब साथ-साथ करते हो ना तो जादा क्लियर हो जाता है है नौट सैटिस्पाइड हो चाहिए नौट सैटिस्पाइड हो सबसे पहले आप को पता है जब आप पी-जी-बी-पी मेरे साथ पढ़ते थे पहले क्या उठाते थे net profit correct उसके बाद आज ये section क्या है जरा आज इस question को करने के बाद जरूर देखेंगे हमारे इस question में बचा पार्टी लिखा हुआ था ये एडी ए है कि at least ये section जरूर आज देखेंगे बट फिलाल चलते हैं आगे उसके बाद आप मेरे साथ additional information पढ़ते थे कहता है this expense is not deductible not deductible means allowed or disallowed disallowed और disallowed है तो उसे minus करूँ या add back करूँ आपने profit कम कर रखे हैं तो अब आप उसे add back कर दो अब उसका next point during the previous year firm sells a capital asset index cost इतना इसका तो business income से to begin with कुछ भी लेना देना नहीं है it is to be tax under the head capital gain तो बात में अलग से देखें हाँ जी सर्ण तो मेरी addition information over हो गई अब office expense ठीक है salary ठीक है income tax तो कभी भी expense allowance allowance नहीं होता है तो इंकम tax विल गेक अलावद और डिसनावड डिसनाओ जाह से चाए पार्टनर्शिप डीड की कंडिशन सटिस्पाइब हुए चाय नहीं हुए नहीं हुए पार्टनर्स अलरी इस चार्ज और एप्रोप्रियेशन और एप्रोप्रियेशन तो कभी अलाओ होता ही नहीं है होता ही नहीं है सर यहां पर तो डीड है बेटा डीड है थोड़ी देर के लिए गांधारी बन जाओ क्या बन जाओ लड़कियां है तो गांधारी लड़कियां है तो धितरास्ट कि भाईया सालरी कभी भी अलाओ नहीं होता आमें तो इतना ही आता है थोड़ी देर के लिए मान दो चाहे condition satisfy हुई चाहे नहीं हुई जब भी partner salary की बात आए मोटी सी भेजा fry कर लो it is an appropriation भई यह appropriation तो लाओ नहीं होता ठीक है अब आया interest on capital प्लीज थोड़ी देर के लिए मानो यह 24 की जगाँ 23 है बी में तो डीडी रही है 23 हो चाहे तीन हो चाहे तेरा हो it is a charge or appropriation appropriation disallowed जब condition satisfy होती है हमने last class में पढ़ना शुरू किया था interest is allowed as deduction not exceeding 12% but आपने तो 23 इसको please मेरा बेटा please थोड़ी देर के लिए क्योंकि मुझे concept सिखाना है इसलिए मान के चलो यहां उन्होंने कितना allow कर रख है 23% बहुत ना इंसाफी है तो 23 में से कितना disallow होगा 11 11 11 this is how you will calculate is that point clear yes sir yes sir this is how you will calculate अब इसका मतलब क्या हुआ 12% आपने profit में add back नहीं किया नहीं किया इसका मतलब 12% पे firm ने tax नहीं दिया जब मैं partner की income निकालूँगा ना 12% partner की income में add कर दूँगा क्योंकि मुझे बच्पन से एक ही चीज़ बच्चों को समझाने में समझ आई जो मैंने अपने आपको समझाई थी पतर जब मैं खुट income tax पहली बार पढ़ रहा था यार salary appropriation है bloody tax तो देना ही देना है चाह firm दे चाह partner दे अब 11% firm में add हो गया इस पे firm ने tax दे दिया 12% partner में add हो जाएगा उस पे partner tax दे देगा because ultimately it's an appropriation thank you very much so far so good हाँ जी sir अब हम अपने original question पे पुतर वापिस आजाते है हमारे case में तो 23 है या 24 24 तो यह जो 12 मैंने add back किया यह कौन से वाला 12 किया first 12 या next 12 next 12 बस यह बात याद रखना यह समझाना चाहरा था क्योंकि आदा हादा तो same ही आएगा न कारते yes sir is that clear yes sir yes sir lock कर दूँ now आगे चलते हैं बतर net profit हो गया credit side से receipt from client हो गया interest on drawing interest on drawing to income है income तो कभी भी disallow नहीं करेगा क्योंकि government जितनी income जादा दिखाएगा उसे उतना tax देना पड़ेगा देना पड़ेगा तो form to income government को तो tax चाहिए ना बटा अब हम जरा इसको करते हैं close जल्दी मत करना बचवाटी जब आप इसे close करोगे आज सारे add back वाले आया माइनस वाले आए नहीं इसी लिए मने प्लस माइनस प्लस माइनस कॉलम नी बनाए समझ गे ना बटा अब जब इसका total करेंगे मैं cheating मार लेता हूं बुक से लेक छे ब्याले 16800 पांच पचास और 17500 बन गया 734 300 बन गया 734 300 और यह बन गया 751800 करेक्ट लॉक कर दो इसको अब बोला जाता है सुयश बंसल कार्थिक आपने recording देखी थी जिसको पहले आप प्लस माइनस करने के बाद डारेक्ली PGBP बोल दिया करते थे जब आप assessment of partnership firm करते हो और condition satisfy होती है तो आप उसे book profit बोलते हो अब इसमें से आपको क्या माइनस करना है partner salary इसमें तो नहीं करना क्योंकि उसमें तो condition satisfy नहीं हो रही है उस case में तो PGBP will remain same as book profit which is seven lakh fifty one thousand eight hundred यह समझा गया पुतर है अब आखरी बात सीखने जा रहे हैं अचिंते और मैं बात करेंगे कोशिश करेंगे अचिंते को भी समझाने कि आप लास प्लास में थे तो शायद आपने आधी देख लिए तो यह वाली बाग समझानी चाहिए maximum limit of remuneration वो कहता है first three lakh जो आपका यह हमारा book profit आया है इसमें से जो first three lakh rupees चीज होते हैं उसका आप कितना परसंट निकार लो और उसको कंपेर किससे करो वन लाक रिप्टी एंड क्या सेलेक्ट करो whichever is more higher प्लस जो बैलेंस बचा book profit balance book profit कितना बचा 434 300 इसका फ्लाट कितना परसंट निकार लो 60 किसी के पास calculator है तो कर दो है और मैंने order कर रहा है मैं करता हूं सब्सक्राइब मैंने order कर दे तुछ तो टीक है बटाविक तूलाक्ष्टी फाइवंड़ेड पाइटी हां तू सिक्जीरो फाइवेटी तू भाई सब्सक्राइब कर दोनों की मिला के टोटल सालरी कितनी थी तो आपको क्या है लाओ किया जाएगा एक बात और सुनना सिर्फ जो बच्चो रिकॉर्डिंग नहीं देख पाए या पूरी नहीं देख पाए यहां पर असुयश कुलकरणी को याद होना चाहिए सैलरी हमेशे एड होती है एरिस्पेक्टिव ऑफ फाक्ट वेदर ही इस ए वर्किंग पार्टनर और याद आगया कुलकरणी मैं लास्ट क्लास में कुश्शन कराया था तो बाकी बच्चों तर एक वेस्ट है कर लेगा इनीशली चाहे कंडिशन सैटिस्फाय हुई चाहे नहीं हुई आपको सभी पार्टनर्स की सैलरी को एड करना है एर्रिस्पेक्टिव पेटिव अगस्च वेदर इस ए व्रकिंग पार्टनर और नों वर्किंग पार्टनर वहां हुई तो यसर्ड्यू कर दिया अब आगे चलते हैं बच्चों बट माइनस करते वक्त अगर कोई पार्टनर नॉन वर्किंग पार्टनर है तो उसको लिमिट से कंपेर करते वक्त आप कंसिडर नहीं करोगे For example, why अगर नॉन वर्किंग पार्टनर होता तो हम यहां पर 250 का कंपेरिजन करते क्योंकि वाई अगर नॉन वर्किंग पार्टनर है हमारे लॉन में लिखा है नॉन वर्किंग पार्टनर की सैलरी इस नॉट टू बी अलावड अज देदक्शन Is that point clear पतर? Sir एक चीज पूछनी थी पूछो अब यहां तक कुछ पूछना है तो पूछो Otherwise विक्रम और विताल तू बोला और ना चला Sir जब हम add करते हैं तब तो consider नहीं करेंगे हो तो clear है क्योंकि law में लिखा है That is logical as well But जब हम minus करने की बात करते हैं as a deduction तो उसमें सिर्फ working partner की consider करेंगे जैसा आपने बताया तो अब जैसे इसमें से आपने बोला कि वाय कर non working है तो सिर्फ x का लेंगे तो अब जैसे 5,35,80 calculate किया है उसमें भी फिर x का लेंगे या उसमें उसको cumulative लेंगे दुबारा बोलो उच्छो सर मैं कहा रहा हूँ कि आखरी में जो आपने deduction लिया as partner salary उसमें तो आपने बोला कि हम सिर्फ x का लेंगे क्योंकि y non working partner है उपर वाली limit 550 के जगए हमने 250 लिया है पर अब जो हमने 5,30,85,80 calculate किया है यह भी x और y का calculate किया है न नहीं यह हमने limit calculate किया है उसको comparison से working partner से करेंगे इतनी इसी बात है तो मतलब 5,35,80 को working partner के उसमें reduce नहीं करेंगे ना ना working partner का जो भी है उससे बस यह compare हो जाएगा कि इससे ज़्यादा deduction नहीं मिलनी चाहिए अच्छा तो मतलब जो calculate किया है उसमें कुछ चीज़ों को mix करके क्यों confuse हो रहा है उपर क्यों add होना है क्योंकि law कहता है भाया मुझे नहीं मतलब आप कौन हो नीचे deduction किसकी लेनी है limit book profit पे है comparison working partner से है तो उसमें reduce करने की बात बिटा कहां से आ गई limit का मतलब है कि जब भी working partners की salary allow होगी वो इस amount से ज़्यादा नहीं हो सकती based on your book profit समझ गया सब तो दोनों अलग अलग चीज़ें बच्छों वो आप उसको compare मत करो adding on is it is an appropriation deduction is because it is allowed deduction के लिए actual amount working partner की लोगा और limit book profit से निकालूँगा दोनों अलग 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 चीज़ें बच्छा पार्टी अगर आप याद करो हमारा gold बेचा था उसकी index cost इन्होंने खुजी करके दे दी तो इससे आपका long term capital gain निकलाएगा पतर इन दोनों का difference will be called long term capital gain तो मैंने भी बुक से cheating मार लिया which comes out to five six four one three five तो add long term capital gain इसके अलावा तो इनकी और कोई income नहीं है न बतर नहीं है sir उसकी personal income उसका partner का profit interest shut up वो जब partners के लिए निकालेंगे तब उससे पहले हमें उससे कुछ भी लेना देना नहीं है इसका अब हमने total किया total आ गया है seven six seven eight six zero वैसे तो eight five five आया है और सबको पता है last digit five या five से higher होती है तो round off towards six zero higher और दूसरे वाले का one three one five nine four zero अब मेरे बचे मुझसे दादा smart है यह मेरा क्या आया है प्लीज ध्यान देना बटा ग्रॉस टोटल इंकम लेस्ट डिड़क्शन अंडर सेक्शन एटी सी टू एटी यू और सच्छी बात बता हूं आपका एटी सी एटी ट्रिपल सी एटी डबल सी डी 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 ड टी टी एटी टी टी बी एटी यू यह सब इंडिवीजियल्स के थे हां जी सर्फ एक डमीजन नी तो था जो सबको एलाउट था अंजी और इस क्वेशन में डॉनेशन की तो बात ही नहीं हुई तो कुछ नहीं पर या फिर वह सेक्शन है जो आपके अलेटी आइए एटी आई भी और तो आपके लेवल पे तो ज्यादा तर फॉर्म के केस में कोई डिड़क्शन डोनेशन के इलावा आएगी ही नहीं सर वो डोनेशन भी कंप्लीटली डिड़क्टिबल होती है नहीं बचू किया तो था हंड़र्ड सिफ्टी और फॉर्मला बेज़ अच्छा वह आलाप के रहे हो एटी जी एटी जी बेटा या डोनेशन टू पॉलिटिकल पार्टी यह दो ही थे बतर अब इस इंकम में गाइस इस इंकम में लॉंग तम क्यापिटल गेंग कितना एटेट था सर फाइव सेक्स फोर वान ट्री फाइव था ना हां जी सर उसपेट ट्वैंटी परसेंट मैं माउंट केल्कुलेट नहीं कर रहा है बुक से चीटिंग मार लेंगे और अगर इंकम हमारे पास कितना बचा क्योंकि कुछ डिड़क्शन नहीं मिली तो सेम ही बच गया होगा और फर्म के केस में टैक्स रेट कितना होता है कुलकरणी साहब 30 परसेंट अब जब यह टैक्स कार्तिक भाया निकाल लोगे इन दोनों को एड कर देना वह आपका क्या बन जाएगा टैक्स वह आपका क्या बन जाएगा मेरा बेटा टैक्स और जब वह टैक्स बनेगा वह आपका आ जाएगा पुतर 173945 मैं चीटिंग मार के लिख रहा हूं जस्टू सेव टाइं और उसका आ जाएगा पुतर डबल ट्री एट ट्री सिक्स नाइग इसके बाद सर्चार्ज का बात है जब नेट इंकम कित्ती एक्सीड हो खुल करनी साहब नहीं वह इंडिविज्व के लिए था फॉर्म के केस में इस नेट इंकम एक्सीड वन करोर सर वैसे करने की जरूवत है क्या सर्चार्ज बटा याद तो रखो ना बुतर क्योंकि भरोसा नहीं आपको पेपर में एक करोड से उपर की इंकम दे दे तो क्या करोगे अब यह जो अमाउंट आता है बच्चा पार्टी इस अमाउंट पे हाईर एडुकेशन से सोर एडुकेशन से इस लगता है ऐसे चीसी पोर परसंट यानि टाक्स टाक्स पे टाक्स इन दोनों का एडिशन यानि अगर यह सौ रुपे है यह दस रुपे है तो सेस कॉल्ड हा आड़ करोगे आपका बुक से आंकर टैली कर जाएगा वहीं बता रहा हूं बच्चू सबको समझ आ रहे हैं क्योंकि सुयश कहते हैं सरकेंबर सीधा देखके समझ नहीं आता तो हम साथ-साथ लिखते हैं तो थोड़ा रिटेन हो जाता है उसकी बात भी सही है तो इसलिए म भी पार्टनर्स करना बाकिए है बट फॉर्म होने के बाद बच्चू आप बिलकुल बढ़िया हो सकते हो इस तर पॉइंट क्लियर यह सो यह सो यह सो यह सो आगे यह सो अल्रें अब आते हैं टाक्स लाइबिलिटी ऑफ पार्टनर्स कितने आदमी थे दो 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 ही थे ना जी यह वह बिलकुल आप जैसे जवान बच्चे इस तरी का लिखाये अठाइस और छब्दी साल के नहीं ना रायक ओच छाओ आप दो कि अगर दो आप मेरी बात सुनें ज़रा रहां से सबसे इसले आपका टार्गेट होना यह भी ज़ी जा लोग focused assessment of individual में भी प्रेजन थे जो लोग assessment of individual में भी प्रेजन थे उनको पता है share of profit from firm is fully exempt from tax तर्डेक्ट ये तो assessment of individual में पड़ा था ता है share of profit received from assessment of part association of person or body of individual is also fully exempt from tax on this नाव भगवान हमारा भला करे सबका मालिक एक इंट्रस्ट ओन क्यापिटल जुजैन इधर देखो मेरा बटा वेन कंडिशन्स वर नॉट सैटिस्पाइड क्या आपने इंट्रस्ट ओन क्यापिटल पूरा एड किया था कुछ तो बोलो क्या आपने इंट्रस्ट ओन क्यापिटल और सैलरी पूरा एड किया था अगर आपने इंट्रस्ट ओन क्यापिटल पूरा एड किया था इसका मतलब इसका मतलब आपने इंटरस्ट on capital की deduction claim नहीं की नहीं करियो इसका मतलब इस पर फॉर्म ने पूरा tax पे नहीं किया तुप आगल है क्या प्रॉफिट में याड़ कर रहा है नहीं किया इसका मतलब इस अमाउंट पे फॉर्म ने डिड़क्शन क्लीम नहीं करी नहीं करी है सब्सक्राइब इसका फॉर्दर मतलब जैसे मैंस में कहते हैं इस फॉर्दर इंप्लाइज वह सब्सक्राइब इस पर तैक्स पे कर दिया तो इसपे पार्टनर टाक्स पे नहीं करेगा अब आजओ कंडिशन सेटेसफाई हो रही थी तोटल थोड़ी दिर के लिए एज्यूम करो 23 परसंट था एड़ बैक कितना किया था 11 एक बार दुबारा बोलूँ मैं मेरे बच्चों को जब एज्यूम करो 23 परसंट होता तो एड़ बैक कितना किते है 11 इसका मतलब बाकी 12 पे 12 सरकार को अभी तक टैक्स नहीं दिया उस बारा पर गॉंटाइक्स देगा पार्टनर्स पार्टनर्स तो वहीं बारा मैं यहां पर आड़ बैक करें को रिकार्ट अच्छा सब्सक्राइब यह फर्स 12 परसंट है जो उपर इस 12 परसंट दिया था यानि अगर टोटल इंट्रस्ट ही 11 परसंट होता तो यहां पूरा 11 एड हो जाता तो यहीं तो मैंने वो इंग्लिश लिखवाई थी बचो तू दा एक्स्टेंट इंट्रस्टेंड सालरी फर्म माइनस करके चलती है जिसकी फर्म को डिडक्शन मिलती है उस अमाउंट पे फर्म ने टैक्स नहीं दिया था तो उस पर कौन टैक्स देगा था पार्टनर बात कर तो ओके सर्थ चले आगे बतार यहस सर्थ पार्टनर सालरी बड़े रहां से सुनना पार्टनर सालरी आपने कितनी आड की मुझे नहीं फर्क पड़ता है आपने कितनी आड की मुझे नहीं फर्क पड़ता है मुझे फर्क पड़ता है इवेंचली आपने डिडक्शन कितने की ली देखो जब condition satisfy नहीं हुई तो firm ने deduction नहीं लिए इसका मतलब partner इस पे tax पे नहीं करेगा क्योंकि firm इस पे already tax दे चुका है कैसे पता देखो एड किया माइनस थोड़ी किया है आजी सर एड करने का मतलब इस अमाउंट पर इस एमाउंट पर फॉर्म ने tax पे नहीं किया है पार्टनर ओवान पार्टनर लव में लव मी महीं बना पार्टनर प्रॉब्लम यह है यहां पर सुयश बंसल कार्टिक खटर और सुयश कुल करनी यह आप मेरे बच्चे ओं आपको पहले भी पढ़ाया हुए तो थोड़ा ना अच्छा लगता है जब उनको कॉलेज में भी पढ़ाता हूं क्योंकि मेरी कुछ चीजें उन बच्चों को समझ जबने में असान है वैसे तो मैं कोशिश करता हूं सबको समझाओं स्कूल में क्या बोलते थे पता नहीं आपको याद है यूस तू यूस दा टर्म एप्रोप्रियेशन रेशो येस सर्व और यहां पर लेमें सेंस में बोल दूँ एक्स की सैलरी कितनी थी और वाई की सैलर मिली है बठ हमें टैक्स सिर्फ फांच तीस पर ही देना है तो कौन कितना देगा जिस रेशो में सैलरी मिलती है उसी रेशो में आपके हाथ में इस अमाउंट को डिवाईड कर दिया जाएगा जिसको हम सूय श्कुर करनी सूय बद्सर कहा करते थे एप्रोप्रियेशन यह दर आया बटा ऑंजी संवाइयर। वी सिंप्ली कॉल इस सालरी रेशो स्यु अब यह जो अमाउंट निकल के आया ए थिस इस कॉलड PGBP in the hands of पार्टनर पार्टनर PGBP in the hands of पार्टनर बस यहां तक लिखने के बाद अब मेरी लाइफ हो गई एजी यहीं समझाने वाली बात थी नाओ लेट सेट पर्सनल इंट्रस्ट बैंक इंट्रस्ट बोथ हार इंकम फ्रॉम sorry sir they both are income from other sources so this becomes their gross total income हाँ जी सर्व चीटिंग मार लो मच्छो जड़ा में पार क्यलकुलेटर नहीं है आज आम नौट अप्रेटिंग फॉम में नॉमल प्लेस तो यह मेरे पास कितना आ गया बतर बग्वान बला करे 1379 173 883 907 1130 585 लेस्ट डिदक्शन अंडर सेक्षिन एटी सी टू एटी यू पर आ रहे हैं बच्छो पीपी एफ पीपी एफ कम अंडर एटी सी येस अंड मेडिक्रेम अंडर एटी डी और दोनों के दोनों पच्छिस से कम हैं सब्सक्राइब क्या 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 रहा हूं जी सब्सक्राइब तो एटी सी ये था 120 120 था ना मतर है इसी के बास बूक है तो इन ऐसान करके खूल लो भाई आजी सर्व बूक है कितना था ट्वंटीटू एंट्वंटीवां येस तो ट्वंटीटू ट्वंटीवां अब आपके पास क्या आ गया इनके हाथ में नेट इंकम नेट इंकम आ गया मार पास 1237 170 767 910 988 इंड 469 इस केस में आपको क्या मिल जाएगी रिवेट अंडर सेक्शन अब टैक्स निकालना आता है वह महीं पर दिखा देता हूं बच्चो कि में चीज खतम हो गई इंकम टैक्स तो सब बच्चे निकाल सकते हो ना बुटर इसलिए पूरे का पूरा माइनस हो गया इसलिए पूरे का पूरा माइनस हो गया इसलिए सर्चार्ट सब लगती है जब अट लीस इंकम पचास लाग से उपर हो अहां तो नहीं लगी लिए एंड हेल्थ एंड एड्यूकेशन से साफ़का फूर परसेंट है करेक्ट येस सर्थ ये आपका है जब आप एटी एर फॉलो करोगी और टैक्स लिजिन यहां तक तो सब कुछ सेम ही रहने वाला है येस सर्थ नहीं यहां तक सेम नहीं रहेगा बच्चु यह गधे आपने यहां तक मेरे साथ कर लिया था अब यहां से देखो इस इस दा इंकम विच इस बिफोर डिड़क्शन अंडर सेक्शन एटी सी टु एटी यू जी और ये डारेक्ली मेरा नेट इंकम बन जाएग अप्तर क्योंकि आपको जब आप अल्टरनेटिव टैक्स रेजिम फॉलो करते हो डिड़क्शन अलाओ नहीं होती तो यह गधे हैं इनको सीधा ऐसी लिखके दिखा देना चाहिए ना बटा यह सब बस उसके बाद तो टैक्स निकालना बटा इस एक लिए आप समझ गे ना बटा मैं क्या कह रहा हूं आपको पेपर में यह करने की जरूरत सुयश बंसल कुल करनी कार्टेक नहीं है यू डारेक्ली साट वे जो आपकी रेगुलर टैक्स रेजिम की जीटी आई होती ह टाइम्स उससे जब तक वहां पर कोई डिफरेंस ना है कहीं बार सैलरी की वज़े से वहां भी डिफरेंस आ जाता है ना बंसल बस उस चीज़ का ध्यान लखना है विटा अन्जी सो लॉक कर दूँ कि ओके शॉब कि अ कि अ दन आज एक छोटी सी चीज़ मुझे पढ़ानी है मेरे बच्चों को अ कि अ कि अ कि अ कि अ झाल झाल